हर होली दिवाली के त्यौहार पर हमारे घर में ये नमकीन ज़रूर बनाई जाती है। आज हम पोहे से बनाई जाने वाली ये नमकीन की रेसिपी शेयर करेंगे, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी, चटपटी और फटाफट आसानी से बन जाती है। दिवाली एक ऐसा त्यौहार है जिसमें आपको हर घर में, हर मार्केट में पोहा ज़रूर से दिखाई दे जाएगा। तो ये पोहा आज हम नमकीन बनाने में इस्तेमाल करेंगे। बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी नमकीन तैयार होगी। आपके घर में जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं सिर्फ उन्हीं से नमकीन बनाई जाएगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस फेस्टिवल में, और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। पोहा की नमकीन बनाने के लिए कढ़ाई के अंदर तीन से चार बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे, वेजिटेबल ऑयल, और अब इसके अंदर एक कप के करीब रॉ पीनट, कच्ची मूंगफली ऐड करेंगे। मूंगफली को 70 टू 80 परसेंट हम कुक करेंगे। इन्हें हल्की आंच पर मीडियम टू लो फ्लेम पे भून लेंगे, ऐसा क्रिस्पी होने तक। उसके बाद हम गैस की आंच को कम करेंगे और इसके अंदर करी पत्ता ऐड करेंगे एक मुट्ठी के करीब या फिर 20 से 25। थोड़े करी पत्ते हम बाद में ऐड करेंगे। दो हरी मिर्चियों को काट कर ऐड करेंगे और इन्हें हल्की आंच पर थोड़ा सा सेक लेंगे ताकि करी पत्ते का फ्लेवर तेल के अंदर आ जाए। अब चूल्हे की आंच को बंद करेंगे और इसके अंदर नमक, हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच और चौथाई छोटा चम्मच हींग ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। चूल्हे की आंच को इस टाइम बंद रखा है। अब इसके अंदर हम भुने हुए चने ऐड करेंगे। चने के ऊपर का जो छिलका होता है वो हमने निकाल दिया है। आप इसके अंदर भुने हुए चने की दाल भी ऐड कर सकते हो। चने और मूंगफली की क्वांटिटी सेम रखनी है या फिर आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने टेस्ट के अनुसार। अब इसके अंदर हम ये पोहा ऐड करेंगे। हमने बिल्कुल पतला वाला पोहा लिया है, आप इसके अंदर मोटा पोहा भी ऐड कर सकते हो। पतले पोहे में बनाने में टाइम कम लगता है, ये जल्दी से सिक कर तैयार हो जाता है। पोहा लगभग तीन से चार कप के करीब है। अब गैस की आंच को वापस से चालू करेंगे और पोहे को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही मसाले पोहे पे कोट हो जाएंगे, इसका कलर सुनहरा येलो हो जाएगा और ये दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है। जैसे ही पोहा सिक कर तैयार होगा, ये क्रिस्प हो जाएगा। आप इसे चेक कर सकते हैं। पोहे को जब आप हाथों से ऐसे मसलेंगे तो ये चूर-चूर हो जाएगा। इसका मतलब ये अच्छे से तैयार हो चुका है। हमारी chiwda namkeen तैयार है। आप इसी तरीके से इसे एंजॉय कर सकते हो। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप ऐसे ही सर्व करें, लेकिन अगर आप इसे थोड़ा सा स्पाइसी और चटपटा बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर हम बेसन के सेव ऐड करेंगे और थोड़े से कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। हम इसके अंदर थोड़ा सा चाट मसाला, लगभग आधी छोटी चम्मच, और कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। ये मिर्ची बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है, इसीलिए हमने ये मिर्ची ऐड की है। अगर आप नॉर्मल रेगुलर मिर्ची ऐड कर रहे हैं तो बहुत ही थोड़ी मात्रा में ऐड करें। लीजिए, तैयार है हमारी चटपटी सी तीखी स्पाइसी मसालेदार chiwda namkeen. इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। यदि आपको और भी तरह तरह के नमकीन की रेसिपीज़ देखनी है, जैसे कि पनीर की नमकीन, पनीर भुजिया, बेसन के सेव या फिर काजू नमकीन या फिर खट्टी मीठी कोई नमकीन, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ये लिखें, हम आपके साथ ये सभी रेसिपीज़ शेयर कर देंगे। ये इकलौती ऐसी नमकीन है जिसके अंदर तेल बहुत कम यूज़ होता है और अगर आप इसके अंदर कोई मसाले नहीं भी ऐड करते हैं तो भी चलेगा। इसके अंदर सिर्फ नमक, हल्दी और करी लीव्स ऐड कीजिए, ये नमकीन बहुत ज़्यादा टेस्टी बन जाती है। नमकीन को एयरटाइट जार में ठंडा होने के बाद ही स्टोर करें और अगर आप लंबे सफ़र पर जा रहे हैं तो भी ये नमकीन ले जा सकते हैं। और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching. Have a nice day.